ओम स्री गनेशायनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्तिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 जनवरी सौंबार के रासी फल के बारे में की हादिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रतेकारे सरल्ता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचार धरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अने को इक्छाएं पूरी हो सकती हैं जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसर रूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उस काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंशियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्य भार की आज दिखता रहे ये अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजरे जल्दबाजी में फैंसला ना ले ताकि जिन्दगी में आगे आपको पच्छताना ना पड़े साती साथ अपना काम किसी और पर ना टाले और स्वेम अपना कार्य करने की आदर राले माता पिता का अवस्चे ध्यान रख क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ति असंभव है। परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता हैं नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल्जाने के लिए किसी की सला आप अवश्च चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुस पूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरसन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का द करेती हैं जा आपका व्यवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी व्यवशाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेस करना लाबदायक रहेगा कारेचितर में आज माहौल काफी अच्छा रहेगा और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे क करने का भी प्रेत्ण सफल हो सकता है साथिसाथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राइं हो सकती है जिनका आपको शकारत्मक परणाम प्राप्त होगा जिहां दोस्तों वैवसायक द्राश्टी से आज की स्तिती आप के लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है। दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कहसा रहने वाला है। दोस्तो ब्रहम भे वे पीड़ा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे। खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा। स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मानसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें। तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं। इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। आपसे बहुत ज़्यादा प्रसंद होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदेब बनी रहेगी। या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें, आपको वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा। दोस्तो भगवान भोलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सचे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भूलेना तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद।